पराठे तो आपने कई तरह से खाए होंगे, कई बार खाए होंगे, जैसे प्याज का पराठा, आपने मटर का पराठा, पत्ता गोभी का पराठा, आलू का पराठा। लेकिन आज जो मैं ये बनाऊँगी ये है पनीर का पराठा। बहुत ही टेस्टी बनेगा, बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और इसे बनाने में ज़्यादा झंझट आपको नहीं लगेगा। झटपट बन करके ये घर में रेडी हो जाएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं ले रही हूँ पनीर। पनीर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। मैं यहाँ पर 200 ग्राम पनीर ले रही हूँ और ये मैंने ले लिया है कद्दूकस और इसे हमें कद्दूकस करके रखना है। आप चाहें तो हाथ से मैश करके भी ले सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि जो पनीर है उसकी जो गांठें हैं वो नहीं होनी चाहिए। इससे अच्छा है कि आप इसे इस तरह से मेरी तरह कद्दूकस करके ही लें। अब इसमें जाएगा एक मीडियम साइज़ का एकदम बारीक कटा हुआ प्याज। बिल्कुल बारीक काटा हुआ है, आप वीडियो में देख रहे होंगे। बिल्कुल इसी तरह से आपको प्याज को बारीक बारीक काट करके ही डालना है। अगर आप इसे मोटा काटेंगे तो आपका पराठा फट जाएगा। और इसमें मैं डाल दूँगी अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट। आधा से मैं बड़ा चम्मच आधा चम्मच डाल दूँगी। एक चम्मच इसमें जाएगा धनिया पाउडर, जीरा पाउडर आधा चम्मच डाल दूँगी। आधा ही चम्मच इसमें जाएगा लाल मिर्ची पाउडर। तीखापन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। चिली फ्लेक्स जाएगी एक चम्मच। और इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स है पनीर और प्याज के पराठे में सौंफ का पाउडर। आप इसमें सौंफ का जो पाउडर घर पे बना कर रखते हैं, बस आधा चम्मच ऐड कर दीजिए। इससे इसकी खुशबू भी अच्छी आएगी और टेस्ट भी काफ़ी इसका इनहेंस हो जाएगा। अब मैंने इसमें बारीक कटा हुआ डाल दिया है धनिया और डाल देंगे नमक। नमक यहाँ पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए। मैं एक चम्मच इसमें नमक का डाल रही हूँ और सभी चीज़ों को मिला लेना है। अब बस वही ये आटा है जो आप घर पर चपाती बनाते हैं, बस उसी तरह का आपको आटा चाहिए। और जैसे आप आलू के पराठे बनाते हैं बिल्कुल सेम आप उसी तरह से बना लीजिए। मैं यहाँ पर एक लोई ले रही हूँ। रोटी से थोड़ी सी मैंने मोटी यहाँ पर लोई ली है और इस तरह से बड़ा कर लिया है। इसमें थोड़ा गार्निश के लिए मैं डाल दूँगी भुने हुए तिल, बारीक कटा हुआ धनिया और थोड़ी सी कलौंजी। इससे क्या देखने में ये काफ़ी सुंदर लगेगा और खाने में भी टेस्ट हो जाएगा। जब ये जो मैंने तिल और ये डाला है इसमें हरा धनिया और कलौंजी, जब आपके मुंह में आएगी तो बहुत उसका अलग ही टेस्ट आ जाएगा। और इसे थोड़ा सा हमें बड़ा सर्कल बनाकर रेडी कर लेना है। मैं यहाँ पर तिकोना पराठा बना रही हूँ, आप चाहें तो इसे गोल भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर ये देखिए पूरा बड़ा एक सर्कल बनाकर तैयार कर लूँगी। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर कोई आपके इधर से ऑफिस जा रहा है तो उसे भी दे सकते हैं, या फिर आप घूमने कहीं जा रहे हैं तो इस पराठे को आप अपने सफ़र का हिस्सा ज़रूर बनाइएगा। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे चटनी से, सॉस से या अचार से भी खा सकते हैं। और ये देखिए बड़ा सर्कल मेरा बनकर रेडी हो गया है। अब मैं इसमें ढेर सारी फिलिंग डाल दूँगी पनीर की।
ये देखिए, इसीलिए मैंने आपको बोला था कि आप प्याज जो काटेंगे एकदम बारीक काटेंगे, इससे क्या होगा, जो हमारी फिलिंग है ढेर सारी हमारे पराठे में बनकर रेडी होगी। आप कितना सारा भी आप डाल सकते हैं। आप देख रहे होंगे मैंने दो से ढाई चम्मच भर के इसमें फिलिंग भर दी है और इस तरह से हमें इसे पैक कर देना है। आपके हिसाब से आप गोल, तिकोना जैसा भी आप चाहें वो हिसाब से आप इस पराठे को बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। बहुत आसानी से बन जाता है। इसे हमें कर देना है पैक। अगर ये इस तरह से साइड से नहीं चिपक रहा है तो थोड़ा सा पानी आप यहाँ पर लगा सकते हैं और इसे अच्छे से इस तरह से आप प्रेस कर दीजिए। अब मैं लगा दूँगी यहाँ पर सूखा हुआ आटा और इसे हमें बेल लेना है। हल्के हाथ से ही बेलिए आप, टाइट हाथ से मत बेलिएगा। अगर आप टाइट हाथ से बेलेंगे तो ये हमारी जो फिलिंग है वो निकल जाएगी। ये देखिए, देख रहे हैं आप कितना बड़ा मेरा पराठा बनकर रेडी हुआ है। मैंने ये पराठा बेल लिया है। अब साइड पर आप रख दीजिए तवा और तवे को गर्म होने दीजिए। ये देखिए मेरा पराठा बिल्कुल रेडी हो गया है और बस अब मैं इसे डाल दूँगी तवे पर और इसे हमें एक बार इस तरह से पलट देना है। अच्छे से आप पलट लीजिए इसको, इसमें कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। और अब आप चाहें इसे देसी घी से या घर पर जो आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं वो, या फिर आप बटर से भी इसे सेक सकते हैं। मैं यहाँ पर सीधा इसे देसी घी से सेक ले रही हूँ। इससे अच्छे बहुत ही टेस्ट आएगा। एक बार आप इसे इस तरह से बनाकर ज़रूर इंजॉय करें, सभी को काफ़ी ये पसंद आएगा। और बताइए कि आप ये जो सी मेरा वीडियो है कौन सी सिटी से देख रहे हैं। ये देखिए एक पराठा मेरा बनकर रेडी हो गया है। इसी तरह से मैं सारे पराठे सेक करके रेडी कर लूँगी। और ये लीजिए हमारे पराठे सेक करके हो गए हैं रेडी। मैंने 200 ग्राम पनीर लिया था। ये देखिए मेरे इतने बड़े-बड़े यहाँ पर चार पराठे बन करके रेडी हुए हैं। आप फिलिंग कम ज़्यादा अपने हिसाब से भी कर सकते हो और एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। अभी मुंबई में भी बारिश आ गई है तो बस आप भी इस पराठे को बना करके इंजॉय करें, बहुत ही टेस्टी होता है। तो इस बार इस बारिश में ये पनीर का पराठा, पनीर और प्याज का पराठा बनाना तो बनता है। तो आपको अगर वीडियो आज की ये मेरी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही नई नेक्स्ट रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए thank you.